Hello guys, welcome to Java tutorial series. Guys, आज इस लेक्चर के इनसाइट हम Java में स्ट्रिंग टू कैरेक्टर कन्वर्जन के ऊपर डिस्कस करेंगे। इस टॉपिक को बेटर तरीके से समझाने के लिए हम आपको एक प्रोग्राम बनाकर समझाएंगे। तो गाइस प्लीज इस लेक्चर को आप लास्ट मोमेंट तक वॉच करें, क्योंकि ये लेक्चर आपके लिए काफ़ी यूजफुल साबित हो सकता है। तो चलिए इस लेक्चर को शुरू करते हैं।
स्ट्रिंग टू कैरेक्टर कन्वर्जन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें आपको कोई स्ट्रिंग दी हुई होती है, उसके इनसाइड से आप कैरेक्टर निकाल सकते हैं, या यूं कहें कि स्ट्रिंग को आप कैरेक्टर में कन्वर्ट कर सकते हैं। इस प्रोसेस के लिए Java के पास charAt नेम का एक मेथड होता है जो कि स्ट्रिंग नेम की क्लास के इनसाइड होता है। इसका यूज करके आप स्ट्रिंग टू कैरेक्टर कन्वर्जन कर सकते हैं। अब एक एग्जाम्पल के साथ इसे समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने codeash नेम का एक स्ट्रिंग लिया हुआ है और इसे हमने एक्स नेम के वेरिएबल में असाइन किया हुआ है और हम इस स्ट्रिंग में से सी को निकालना चाहते हैं। तो यहाँ पर हम charAt नेम की मेथड का यूज़ करेंगे। क्योंकि ये स्ट्रिंग नेम की क्लास के इनसाइड होता है तो हम एक्स से कॉल करेंगे charAt नेम की मेथड को और जो आर्ग्यूमेंट है वहाँ पर हम जीरो पास कर देंगे। क्यों? क्योंकि ये जो जीरो हमने लिखा है ये एक इंडेक्स है और इसलिए लिखा है क्योंकि सी जीरो इंडेक्स पर है और हम सी को निकालना चाहते हैं। अब हम इसे एक अदर वेरिएबल में असाइन करेंगे जिसका नेम हम वाई रख रहे हैं और इसका टाइप हम केयर रखेंगे। ये जो कैरेक्टर एट नेम का मेथड है ये कैरेक्टर रिटर्न करता है, तो यहाँ पर हम केयर लिखेंगे। अब प्रिंट करवाने के लिए हम system dot out dot print L N statement use करेंगे और यहाँ पर हम वाई को पास कर देंगे। मैं रन करके आपको बताता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें आउटपुट मिला है सी। अब मान लीजिए कि हम यहाँ पर डी को निकालना चाहते हैं तो हमें देखना होगा कौन से इंडेक्स पर हैं। तो जीरो वन टू, तो ये टू इंडेक्स पर हैं, तो यहाँ पर हम कौन सा इंडेक्स पास करेंगे, टू। अब हम रन करके चेक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें आउटपुट मिला है डी। तो इसी तरीके से आप इस स्ट्रिंग के इनसाइड से किसी भी कैरेक्टर को निकाल सकते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, आज के इस लेक्चर के इनसाइट हमने डिस्कस किया स्ट्रिंग टू कैरेक्टर कन्वर्जन के ऊपर। I hope कि आपको लेक्चर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।